हाँ, पहला कौन था? मुअज्जम। और मु-, मुअज्जम की क्या कहानी है लिखिएगा, दी गवर्नर ऑफ काबुल। मुअज्जम क्या था? काबुल का गवर्नर था। दूसरा बेटा इसका जो था वो था आजम। कौन था? आजम। ये है दी गवर्नर ऑफ गुजरात। कौन है ये? गुजरात का गवर्नर है, ठीक। और इसके बाद इसका तीसरा लड़का तो कौन था? दूसरा गवर्नर ऑफ गुजरात था कौन? आजम। और तीसरा बेटा था काम बख्श। काम बख्श जो था ये था दी गवर्नर ऑफ डेक्कन। इन तीनों में क्या हो गया? War of succession. Deccan. तीन बेटे थे Aurangzeb के और इन तीनों के बीच में क्या हो गया? War of succession. कौन? मुअज्जम, आजम और काम बख्श, ठीक है। ये तीन बेटे Aurangzeb के और तीनों में क्या हो गया? War of succession. अब क्या होगा? वॉर ऑफ सक्सेशन होगा तो कुछ ना कुछ जैसे पह-, क्या हो रहा था, सुजा था उसने अपने आप को बंगाल का गवर्नर कर लिया, तो ये क्या कहते हैं, अ, दारा शिकोह ने पूरे अपने आप को डे-, अ, काबुल वगैरह का गवर्नर, अ, वो राजा एम्परर घोषित कर दिया। तो उसी तरह से ये सब भी यही काम करेंगे। तो जो आजम था, देखिए Azam turn to Ahmednagar and Azam turn to Ahmednagar and proclaimed and proclaimed himself emperor. ये क्या, अपने आप को अहमदनगर में जाकर खुद को एम्परर घोषित कर दिया। तो गुजरात का गवर्नर था अहमदनगर, इसी कंट्रोल में था, तो ये जाकर अहमदनगर में अपने आप को एम्परर घोषित कर दिया, क्योंकि उस वक्त गुजरात प्रोविंस की राजधानी अहमदनगर रही होगी, ठीक है। नेक्स्ट आइए, कौन आया अब? Kam Bakhsh. Kam Bakhsh too declared himself, Kam Bakhsh to declare himself the sovereign ruler, the sovereign ruler and conquered import, uh, conquered important places, conquered important places as Gulberg, Gulberg and Hyderabad. तो ये क्या था? डेक्कन का था। कौन? कामबख्श। तो कामबख्श ने भी क्या किया? डेक्कन का गुलबर्ग और हैदराबाद को क्या किया? अपने कब्जे में ले लिया और खुद को क्या कर दिया? सॉवरेन, यानी कहा कि मैं किसी के कंट्रोल में नहीं हूं, मैं अपना अलग हूं, मैं मुगल बादशाह नहीं, मैं डेक्कन का बादशाह हूं। अपने आप को इंडिपेंडेंट करने की कोशिश कर ली। किसने? कामबख्श ने। और आजम ने खुद को मुगल एम्परर घोषित किया। दोनों में थोड़ा सा अंतर है, बात वही है, लेकिन काम, आजम का कहना था कि जितना बड़ा मुगल सल्तनत है उस सब का एम्परर कौन है? मैं हूं। लेकिन कामबख्श का कहना था कि मैं एम्परर नहीं, मैं अपना जो डेक्कन वाला एरिया है, इस डेक्कन वाले एरिया का मैं अपना इंडिपेंडेंट रूलर हूं, यानी कि मैं मुगल सल्तनत यानी कि आजम से अपने आप को अलग करता हूं, या जो भी मुगल सल्तनत अभी है उससे मैं अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लेता हूं। ये इतनी कहानी अभी तक हुई। अब तीसरा बेटा जो अभी तक कौन बचा है? मुअज्जम। मुअज्जम क्या करता है, तो अभी इसको रब करके तब लिखते हैं मुअज्जम के बारे में, ठीक है। हमने देखा Aurangzeb के दो बेटे, आजम जिसने खुद को एम्परर घोषित किया और कामबख्श जिसने अपना एक सोवरेन रूल बना लिया डेक्कन में गुलबर्ग और हैदराबाद को कंकर करके। अब आया तीसरा बेटा मुअज्जम। कौन आया? मुअज्जम। तो मु लिखिएगा, he defeated, he defeated Azam at कहां पर? Jajau in 1707 and Kambakhsh near Hyderabad in 1708। तो मुअज्जम ने अपने दोनों प्रतिद्वंदियों को हरा दिया। तो मुअज्जम ने आजम को हराया, तो आजम अपने आप को एम्परर घोषित किया था, तो पहले तो हारा, और हारने के हारा तो अब एम्परर कौन हुआ, मुअज्जम। और कामबख्श ने अपना इंडिपेंडेंट कर लिया था हैदराबाद और गुलबर्ग को, तो इसने उसको भी हराकर हैदराबाद गुलबर्ग क्या किया, मुगल सल्तनत में मिला लिया। तो इस तरह से अंतिम विक्टोरियस कौन हुआ, मुअज्जम। तो लिखिएगा as Muazzam emerged victorious, as Muazzam emerged victorious and ascended and ascended the Mughal throne with the title of Bahadur Shah first, also known as Shah Alam first. तो इस तरह से मुअज्जम क्या हुआ, Aurangzeb के बाद जो सुल्तान बना उसका क्या नाम था, मुअज्जम। लेकिन सुल्तान बनने के बाद इसने क्या किया, एक नया नाम लिया, टाइटल लिया, जो था बहादुर शाह। तो अब बहादुर शाह नाम के दो लोग हुए, तो एक जो लास्ट था बहादुर शाह जफर जिसे हम लोग कहते हैं, एक्चुअल में उसका नाम सिर्फ और सिर्फ बहादुर शाह था, लेकिन वो जफर नाम से पोएट पोएम्स लिखा करता था वगैरह, मतलब ये क्या कहते हैं शेरो शायरी वगैरह लिखा करता था, तो इस वजह से उसे हम लोग बहादुर शाह जफर कहने लगे। उसका निक नेम था जफर। लेकिन यहाँ पर हमें समझना है कि इसने अपना नाम रखा बहादुर शाह और दूसरा नाम रखा शाह आलम। एक और शाह आलम आएगा जिसको शाह आलम सेकंड कहा जाता है, वो अंग्रेजों से हारा था, ठीक है, बैटल ऑफ बक्सर में, तो वो हम लोग आगे देखेंगे अभी। तो अब Aurangzeb के बाद जो पहला सुल्तान बना उसका नाम है Bahadur शाह फर्स्ट, या असली नाम क्या है इसका, मुअज्जम, या एक और नाम है जिससे हम लोग इसको जानते हैं शाह आलम फर्स्ट। ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि Aurangzeb के बाद Later Mughals में जो पहला सुल्तान बना उसका नाम है बहादुर शाह। ठीक, ओरिजिनल नेम है मुअज्जम और उसके दो टाइटल हैं बहादुर शाह और शाह आलम। और इसका टाइम पीरियड है वही 1707 से लेकर 1712 सीई। ठीक है, पाँच साल तक ये सुल्तान रहा। कैसे? तो शाह आलम जब सुल्तान बना तो इसकी एज थी 63 इयर्स। 63 इयर्स के एज में सुल्तान बना। ठीक है, तो यानी कि कह सकते हैं कि Aurangzeb के सुल्तान बनने, Aurangzeb सुल्तान नहीं बना था उससे पहले बहादुर शाह का जन्म हो चुका था। तब शादियां क्या होती थी, बहुत जल्द होती थी, ये तो सबको पता है। ठीक है, तो इस तरह से क्या हुआ, एक बूढ़ा शासक सुल्तान बना, Later Mughals का पहला शासक। अब एक औरंग, एक Akbar था जो तेरह साल की एज में सुल्तान बना, और एक कौन है, बहादुर शाह है जो तिरसठ साल की एज में सुल्तान बन रहा है। तो इसी से आप कंपेयर कर सकते हो कि अब सल्तनत कैसे हाथों में जा रही है या सल्तनत का क्या होने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, अब इसके बारे में लिखते हैं। लिखिएगा, Bahadur Shah first was the first and last of the later Mughal rulers to exercise real authority, to exercise real authority. ऐसा क्यों लिखवा रहा हूं मैं कि ये Later Mughals का पहला और अंतिम शासक था जिसने अथॉरिटी यानी कि एक सुल्तान की तरह राज किया, जो ऑर्डर देने में सक्षम था, जिसने कुछ ऑर्डर दिए और उसको माना गया। क्योंकि इसके बाद के जितने सुल्तान आएंगे वो क्या होंगे, वो नोबल्स के हाथ की कठपुतली रहेंगे।
वो नॉवेल्स के हाथ के पपेट की तरह रहेंगे, नॉवेल्स उनको अपने हिसाब से चलाएंगे। जैसा हमने दिल्ली सल्तनत के लास्ट फेज में देखा था कि नॉवेल्स बिल्कुल ही हावी हो चुके थे, वही हाल यहाँ भी होने वाला है। ठीक है, तो इस वजह से आप यहाँ मैंने लिखवाया कि कि Bahadur Shah was the first and last को किसमें, लेटर मुगल रूलर्स में, क्योंकि इससे पहले जो रियल प्रोमिनेंट मुगल रूल है उसमें तो सब कुछ सुल्तान की चल रही है, लेकिन जब डिक्लाइन फेज में आ गए तो उसमें बहादुर शाह फर्स्ट ही जो था वो एक रियल सुल्तान की तरह रहा। उसके बाद के सब कैसे थे, बिल्कुल ही नालायक कह लीजिए, ऐसा कहना नहीं चाहिए, लेकिन वाकई में हकीकत कहीं ना कहीं ऐसी ही रही है कि वो किसी काम के नहीं थे। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर लिखा है कि टू एक्सरसाइज रियल अथॉरिटी, कि हाँ कुछ सुल्तान की बातें सुनी जा रही हैं, कुछ सुल्तान कह रहा है, लोग उसको मान रहे हैं, समझ रहे हैं, तो वो यहीं पर इसके कामकाज के बाद समाप्त सा हो गया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, he followed, he followed a conciliatory, conciliatory policy towards Rajputs, towards Rajputs and Marathas, but a strict policy, but a strict policy towards Sikh. तो ये बातें तो हमने देखी थी कि Aurangzeb के टाइम पर क्या था, गुरु गोविंद सिंह और खालसा का निर्माण, ये सब हमने देखा था। और, और Aurangzeb के टाइम पर ही क्या था, नाइन्थ गुरु की हत्या हुई थी, गुरु तेग बहादुर की, है ना। तो कहीं ना कहीं सिखों के साथ भी मुठभेड़ शुरू हो गया था। दूसरी तरफ क्या थे, मराठा शिवाजी, उनके साथ भी क्या था, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था। और Aurangzeb ने राजपूत के बीच में भी मेड़वा, मार, मारवाड़ और मेवाड़ में भी क्या किया था, हस्तक्षेप करके उनको भी दिक्कत दिया था। तो वो क्या किए थे, Akbar को सपोर्ट किए थे, यानी कि Aurangzeb के बेटे Akbar को सपोर्ट किए थे जिसने विद्रोह किया था। तो ये तीनों क्या हो चुके थे, Aurangzeb के टाइम पर ही मुगल सल्तनत के अपोजिट हो चुके थे।
तो बहादुर शाह ने थोड़ा सा सोचा चीज़ों को बैलेंस करने के लिए, तो उसने क्या किया, कहा कि राजपूत और मराठा बड़ी पावर है, तो इनको थोड़ा सा पैम्पर करो, इनके साथ क्या करो, रिश्ते अच्छे करो, तो इनकी बातों को मानो, इनके साथ एक नर्म सा व्यवहार करो। और सिखों को उसने फिर भी क्या किया, स्ट्रिक्ट पॉलिसी में बनाकर रखा कि नहीं, इनकी संख्या कम है, इनको हम क्या करेंगे, इनके साथ हम कोई भी पैम्परिंग वाला व्यवहार नहीं करेंगे, इनको हम क्या करेंगे, बिल्कुल ही स्ट्रिक्ट पॉलिसी यानी कि समाप्त करने वाला काम करेंगे। ये बहादुर शाह जफर की स्टार्टिंग फेज में पॉलिसी थी। तो उसने कैसे किसके साथ क्या डील किया उसको समझते हैं। तो पहला उसका जो काम था राजपूत, राजपूत के साथ उसने कैसे कॉन्सिलिएशन किया। तो अब लिखिए राजपूत, यहाँ मैं कोई हेडिंग नहीं दे रहा हूँ, आप बस यही समझिए कॉन्सिलेटरी पॉलिसी, राजपूत, मराठा और स्ट्रिक्ट पॉलिसी विद सिख। तो इन तीनों की एक एक करके कहानी को देखेंगे। राजपूतों के साथ उसने कौन सी पॉलिसी अपनाई, मराठों के साथ कौन सा सिस्टम अपनाया, और सिखों के साथ वो स्ट्रिक्ट रहा तो कैसे रहा और क्या-क्या घटनाएँ घटी। ठीक है, ये सब आपको प्री में ही पूछे जाएँगे। तो लिखिएगा राजपूत के बारे में, लिखिए to have better, to have better control, to have better control over Marwar and Amber. ये दो इंपॉर्टेंट राजपूत घराने थे और राजपूत एरिया था। He forced Ajit Singh of Marwar to submit to the Mughal authority. तो पहले तो उसने क्या किया कि इनको सबमिट करने बोला, बोला कि आप क्या करो, मुगल अथॉरिटी के सामने झुक जाओ, क्योंकि इन लोगों ने क्या किया था, Akbar के साथ मिलकर, जो Aurangzeb का बेटा था Akbar, उसके साथ मिलकर विद्रोह किया था, क्योंकि इनके मैटर में Aurangzeb ने इनके इंटरनल मैटर में दखलंदाजी की थी। वो मैंने आपको पढ़ा रखा है Aurangzeb राजपूत पॉलिसी में, वहाँ आप जाकर देखोगे तो आपको समझ में आएगा इसकी पूरी कहानी। तो उसके लिए क्या किया कि भाई सबमिट करो। तो सबमिट करने के लिए पहले कहा गया, कहा गया तो कुछ ना कुछ हिंट भी दिए जाएँगे। तो कैसे, तो लिखिएगा He made attempts, he made attempts to garrison Amber and replace Jai Singh with his younger brother Vijay Singh. He made attempts to garrison Amber and replace Jai Singh with his younger son Vijay Singh. यानी कि इसने क्या किया कि पहले जय सिंह जो उस वक्त राजा थे उनको हटाकर उनके छोटे भाई विजय सिंह को सपोर्ट करके राजा बनाने की कोशिश की। कहाँ की? अंबर की। और मेवाड़ और मारवाड़ में ही, वाले ही मेन थे उस वक्त जय सिंह, और हमने देखा था एक कौन थे, जय सिंह थे और एक अजीत सिंह थे, यही दो थे। राज सिंह, राज सिंह के बाद आए जय सिंह और इधर अजीत सिंह। हमने वो कहानी पढ़ी है Aurangzeb की राजपूत पॉलिसी में, जब आप देखोगे तो कहानी आपको याद आ जाएगी। तो इसने वही कोशिश की कि जय सिंह को हटाकर उसके छोटे भाई विजय सिंह को राजा बनाकर विजय सिंह को क्या किया जाए, अपने सपोर्ट में रखा जाए। ये इसकी चाल थी, क्योंकि जय सिंह एक तरह से Mughal Empire के विद्रोह कर चुके थे Mughal Empire से, तो ये किसी तरह से जय सिंह को हटाकर विजय सिंह को राजगद्दी पर बैठाकर अपना सपोर्टर बनाना चाह रहा था। ठीक, यहाँ तक कहानी समझ में आई। अब क्या होगा, तो इसको रब करके फिर आगे देखते हैं। तो बहादुर शाह ने क्या कोशिश किया राजपूत को लेकर कि मैं अंबर के जय सिंह को हटाकर उसके छोटे भाई विजय सिंह को क्या करूं, सत्ता दे दूं और उसको अपने सपोर्ट में कर लूं। विजय सिंह मेरा क्या रहेगा, इसके लिए कर्ज, कर्जदार रहेगा। पर वो बात बनी नहीं। अब वो बात बनी नहीं, उसमें क्या पॉलिटिक्स हुआ, कितना अंदर तक का पॉलिटिक्स हुआ, उसके बारे में हमें नहीं जानना।
फ्रैंकली बोल रहा हूँ, उसके बारे में हमें नहीं जानना। क्यों नहीं जानना? क्योंकि वो चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाएंगी, ठीक है। बस आपसे जितनी पूछी जाएंगी चीज़ें हम उतना ही पढ़ेंगे। अंदर की पॉलिटिक्स क्या हुई, कैसे हुई, उसके बारे में हमारा कोर्स नहीं है, वो हमारे कोर्स की बात नहीं है। तो बस हमें इतना रख समझना है कि बहादुर शाह ने किसके साथ किस तरह की पॉलिसी अपनाई। तो राजपूत और मराठों के साथ कौन सी पॉलिसी अपनाई बताइए? राजपूत और मराठा क्या कॉन्सिलेटरी पॉलिसी, और सिखों के साथ स्ट्रिक्ट पॉलिसी। और कॉन्सिलेटरी पॉलिसी में उसने क्या किया, जय सिंह को हटाकर विजय सिंह को, यानी उसके छोटे भाई को अंबर का राजा बनाने की कोशिश की, लेकिन सक्सेस नहीं मिली। सक्सेस नहीं मिली तो बाद में क्या हुआ, तो लिखिएगा बोथ अजीत सिंह एंड जय सिंह। तो अजीत सिंह और जय सिंह कहाँ पर, इनके बारे में हम लोगों ने Aurangzeb की राजपूत पॉलिसी में देखा था, तो वहाँ पर आप एक बार जाकर देखिए और पढ़िए अजीत सिंह और जय सिंह को। एक बार बैक जाइए और वहाँ राजपूत पॉलिसी ऑफ Aurangzeb में आपको अजीत सिंह और जय सिंह मिल जाएंगे, उनके बारे में देखिए और फिर यहाँ आइए तो आपको Clear हो जाएगी बात। तो both Ajit Singh and Jai Singh were later restored, restored but their demand, but their demand for high mansabdar, high mansabs यानी कि ranks, high mansabs and offices of subedars of important provinces were not accepted. तो थोड़ा सा इसने क्या किया, बदला लिया। अजीत सिंह और जय सिंह से क्या किया, बदला लिया इसने। कैसे बदला लिया? पहले तो ज-, अजीत सिंह को हटाकर, सॉरी जय सिंह को हटाकर विजय सिंह को सुल्तान, अ, राजा बनाने की कोशिश की। जब सक्सेस नहीं हुआ तो अजीत सिंह और जय सिंह का मनसबदार का पोजीशन तो रिस्टोर किया, लेकिन उनका रैंक नहीं बढ़ाया, उनका रैंक नहीं बढ़ाया। साथ में इंपॉर्टेंट क्या प्रोविंसेस का उनको सूबेदार भी नहीं बनाया। तो ये क्या था, एक तरह से बदला लेने वाली टैक्टिक्स क्या थी, राजपूतों से बदला लेने वाली टैक्टिक्स इसने इस्तेमाल की। दूसरा, राजपूतों का चैप्टर खत्म हुआ तो फिर किसका चालू हुआ, मराठाज। मराठाज के खिलाफ भी इसने वही किया, थोड़ा सा बदला लेने वाला काम। कैसे लिखिएगा, ही released Sambhaji, he released Sambhaji son Shahu in 1707 from prison. अब संभाजी और संभाजी के बेटे साहू ये कहाँ से आ गए, तो जब आप पढ़ोगे Aurangzeb की मराठा पॉलिसी, तो Aurangzeb विद द मराठा, जब आप Aurangzeb में जाकर देखोगे आपको लिखवाया है Aurangzeb विद द मराठा, वहां आपको लिखवाया है कि पहले शिवाजी के साथ वॉर होता है Aurangzeb का, मतलब कॉन्फ्लिक्ट, और उसमें भी पहले शाइस्ता खां आता है, शाइस्ता खां के बाद फिर राजा जय सिंह को भेजा जाता है मुअज्जम, यानी कि इसी के साथ वो मुअज्जम, मुअज्जम और राजा जय सिंह, तो मुअज्जम कौन, बहादुर शाह फर्स्ट और जय सिंह वही आते हैं, जिसमें किसी तरह से जय सिंह क्या करते हैं, ट्रीटी ऑफ कौन सी पुरंदर साइन करते हैं और शिवाजी को दिल्ली दरबार में बुलाया जाता है। जिधर शिवाजी आते हैं उनको बंदी बनाया जाता है, फिर वहाँ शिवाजी वहाँ से निकल कर भागते निकल जाते हैं, किसी तरह से फ्री करते हैं अपने आप को और फिर कॉन्फ्लिक्ट चालू रखते हैं। उसी बीच में 1680 में शिवाजी की डेथ होती है। डेथ होने के बाद उनके बेटे संभाजी स्ट्रगल को कैरी करते हैं और जब संभाजी की आ, की डेथ होती है, यानी कि जब स्ट्रगल में संभाजी को बंदी बनाकर इनको इनकी हत्या कर दी जाती है, तो इनके बेटे शिवाजी के बेटे संभाजी और संभाजी के बेटे साहू, इनको बंदी बना लिया जाता है। तो साहू जो है वो संभाजी के ग्रैंडसन है, शिवाजी के ग्रैंडसन है, ठीक है। तो शिवाजी की डेथ 1680, उसके बाद आते हैं कौन, उनके बेटे संभाजी। संभाजी स्ट्रगल को कैरी करते हैं, लेकिन बाद में अरेस्ट हो जाते हैं और उनको उनकी हत्या कर दी जाती है और इनके बेटे संभाजी के बेटे साहू जी को प्रिजन यानी कि जेल में डाल दिया जाता है। किसके द्वारा, Aurangzeb के द्वारा। ये कहानी आपने पढ़ रखी है Aurangzeb विद the Marathas में।
तो अब बहादुर शाह जफर जब सॉरी बहादुर शाह फर्स्ट, जफर नहीं, बहादुर शाह यानी कि वही मुअज्जम, कौन? मुअज्जम और जय सिंह जाकर शिवाजी से ट्रीटी ऑफ पुरंदर साइन करते हैं। तो इसको डेक्कन के बारे में पता रहता है पूरी कहानी। तो इसने क्या किया, और ये क्या कहते हैं मुअज्जम खुद काबुल का गवर्नर भी रहता है, तो इसको पॉलिटिक्स तो अच्छे से आती थी, तिरसठ साल का बूढ़ा ही तो था लेकिन पॉलिटिक्स सब कुछ समझता था। तो इसने क्या किया, साहू जी को जेल से रिहा कर दिया। क्यों? क्योंकि अब ये कॉन्फ्लिक्ट नहीं चाहता था। क्या? कॉन्फ्लिक्ट नहीं चाहता था। और साथ में क्या किया, लिखिएगा, he granted, he granted them the Sardeshmukhi, Sardeshmukhi of the Deccan but not the Chauth, but not the Chauth. He granted Sardeshmukhi of Deccan but not the Chauth. अब आपके सामने दो शब्द आए न्यू, एक सरदेशमुखी और दूसरा चौथ। आपके सामने दो वर्ड आए, एक आया सरदेशमुखी और दूसरा है चौथ। तो सरदेशमुखी और चौथ ये दोनों क्या है? टैक्स है। क्या है? टैक्स है। जब शिवाजी हुए थे राजा, या जब मराठों का आ, क्या कहते हैं उदय हुआ, राइज हुआ, तो उन्होंने जब अपना एडमिनिस्ट्रेशन बनाया, तो उन्होंने जब एडमिनिस्ट्रेशन बनाया तो उसमें उन्होंने जो टैक्स सिस्टम लगाया, भाई कोई भी राज्य बनेगा तो वो राज्य बनेगा तो क्या करेगा, टैक्स वसूलेगा, उसी से तो राज्य चलना है। तो जब टैक्स लगा तो उस जो टैक्स क्या कहते हैं मराठों ने लगाया, यानी कि शिवाजी ने जो टैक्स शुरुआत किया उसको दो तरह के थे, एक था सरदेशमुखी और एक था चौथ। दो तरह के टैक्स हुआ करते थे। चौथ एक तरह से देखा जाए तो दूसरे राज्यों से लिया जाता था और सरदेशमुखी जिन पर आपका कंट्रोल है वहां की पब्लिक से लिया जाता था। तो इस तरह से इन्होंने दो टैक्स लगा रखे थे। किसने? ये मराठों का टैक्सेशन सिस्टम था। अभी के लिए आप इतना समझिए कि सरदेशमुखी और चौथ मराठों का टैक्सेशन सिस्टम था, ठीक है।
और जब हम राइज ऑफ मराठास पढ़ेंगे तब वहां पर हम लोग समझेंगे कि मराठों का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम और एडमिनिस्ट्रेटिव और रेवेन्यू सिस्टम, और उसी एडमिनिस्ट्रेटिव और रेवेन्यू सिस्टम में हम लोग जानेंगे कि सरदेशमुखी किस टाइप का टैक्स था और चौथ किस टाइप का टैक्स था। अभी आप बस इतना समझिए कि ये दो तरह का टैक्स था। एक टैक्स था कि आपकी प्रजा आपको देती है और दूसरा टैक्स था जिसको आपने हरा दिया उससे आप टैक्स लेते हो, ट्रिब्यूट। तो बस वही कि आप डेक्कन में हो तो जहां आपका आपका सल्तनत है, जहां तक आपका अधिकार है, वहां की पब्लिक से आप सरदेशमुखी ले लो, और जो आपके कंट्रोल में है उनसे ट्रिब्यूट हम लेंगे, आप नहीं वसूलोगे। यानी कि इनडायरेक्टली वो लोग हमारे कंट्रोल में आ गए। तो ये पूरी तरह से इसने एक पॉलिटिकली व्यू रचना की मराठों के खिलाफ, ताकि ये मजबूत भी ना हो पाए, ठीक है, और इनका काम भी चलता रहे, क्योंकि जब टैक्स वसूलेंगे सरदेशमुखी तो उससे इनका अपना अपना डेली का काम चलता रहेगा। और चौथ जब नहीं ले पाएंगे तो उससे क्या होगा, उससे बाकी जो है इनके कंट्रोल में डायरेक्ट नहीं रहेंगे, वो सब इनसे दूर रहेंगे। तो इस तरह से इसने क्या किया, मराठों के साथ गेम किया। और साथ में क्या हुआ, इससे मराठे सेटिस्फाई भी नहीं हुए, और एक तरह से इसने क्या किया, मराठों को कुछ दिया भी, ऐसा समझाया कि मैंने आपको दिया, और बाद में कहा मैंने आपको कुछ चीजें आपसे छीन भी ली, यानी कि इसने अपनी सुपीरियरिटी वहां दिखाई। नेक्स्ट लिखिएगा, नेक्स्ट लिखिए, अब नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, but he did not recognize Shahu as the rightful, he did not recognize Shahu as the rightful Maratha king. Thus fight for supremacy, thus fight for supremacy Started between Tarabai and Sahu. Thus in all Marathas, thus in all Marathas remained dissatisfied. यानी कि मराठों के बीच में इसने क्या किया, कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट कर दिया, करवा दिया। क्योंकि साहू जी क्या थे, ये लीगल हायर थे, यानी साहू जी के, अ, शिवाजी राजा, उनके बेटे संभाजी राजा, संभाजी के बेटे साहू जी को राजा होना चाहिए था। लेकिन जब ये प्रिजन में थे तो किस मराठों ने किसी दूसरे को राजा बना रखा था। अब वो कौन था, क्या था, वो कहानी हम लोग राइज ऑफ मराठाज में देखेंगे, ठीक है ना। किसको राजा बनाया था, कौन बना था, क्या उसमें कहानी चली, कैसे ताराबाई कहाँ से आ गई, तो वो सब कहानी ये है कि बस यूँ समझिए कि शिवाजी की दो वाइफ थी, एक सईबाई और एक सो-, सोयरा, सोयराबाई। तो संभाजी जो थे शिवाजी की पहली पत्नी के बेटे थे और उनका बेटे साहू जी, और शिवाजी की दूसरी पत्नी के बेटे थे राजा राम, और राजा राम के पित-, का पुत्र था शिवाजी टू। तो जब साहू जी जेल में थे तो शिवाजी की दूसरी पत्नी के बेटे शिवाजी टू को राजा बना दिया गया था। तो अगर बहादुर शाह साहू जी को राजा मान लेता तो वॉर ऑफ सक्सेशन नहीं होता, लेकिन जब इसने जानबूझकर ऐसा किया कि मैं साहू जी को राजा रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा, तो उससे क्या होगा, मराठे आपस में उलझ जाएंगे। और ये कहीं ना कहीं बहादुर शाह जफर की क्या, बहादुर शाह की क्या थी, टैक्टिक्स थी, एक बदला लेने वाली पॉलिसी थी मराठों के बीच में। तो उसने सबके बीच में झगड़ा लगाया, पहला राजपूतों के बीच में झगड़ा लगाया और उनको भी कुछ दिया कुछ नहीं दिया, दूसरा मराठों के बीच। तो एक तरह से क्या किया बहादुर शाह ने, सबको डिस्टर्ब करके रखा। क्या किया कि तुमने, अगर उसने एक तरह से ऐसा पॉलिसी बनाया कि तुमने हमारे खिलाफ हुए तो देखो तुमको पूरा सेटिस्फैक्शन तो हम नहीं देने वाले। राजपूतों को कुछ दिया लेकिन कुछ नहीं दिया। मराठों में साहू जी को जानबूझ के रिलीज कर दिया कि रिलीज कर देंगे तो जब ये लौटेंगे तो क्या करेंगे, अपनी अथॉरिटी की डिमांड करेंगे। जब अथॉरिटी की डिमांड करेंगे तो फिर वॉर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट इनके बीच में भी शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से उसने पूरा तरह से एक तरह से राजपूत और मराठों के बीच को आपस में उलझा दिया।
यही थी उसकी कौन सी, क्या थी, कॉन्सिलेटरी पॉलिसी, यानी थोड़ा सा पैम्पर करो लेकिन इतना मत करो कि वो संतुष्ट रहे, उनके बीच में आपस में कुछ न कुछ मतभेद बनाए रखो, उनको आपस में लड़ाते रहो, एक गेम चलना, वो काम इसने राजपूतों और मराठों के साथ किया। और तीसरा इसकी जो पॉलिसी थी सिखों के लिए, तो वहां पर ये स्ट्रिक्ट पॉलिसी अपनाया। तो उसको अब ये अगर नोट डाउन कर लिया हो तो इसको रब करते हैं और सिख वाली पॉलिसी देखते हैं। तो इसको रब करूं।